September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? Tarot lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस आज मैं आपके लिए कुछ गाइडेंस लेकर आई हूँ, आपके लिए एंजल मैसेज लेकर आई हूँ, ईश्वर का संदेश लेकर आई हूँ, ठीक है। हम सभी लोगों की ज़िंदगी जो है परेशानियों और मुश्किलों से भरी हुई होती है गाइस। ऐसे में हमारा साथ सिर्फ ऊपर वाला ही देता है, आप जानते हो इस बात को, है ना। आपकी भी ज़िंदगी में बहुत सारी मुश्किलें हैं जिसका सामना आप अभी कर रहे हो, चाहे वो रिले-, रिलेशनशिप को लेकर हो, पर्सनल प्रॉब्लम्स को लेकर हो, फाइनेंशियल इश्यूज़ को लेकर हो, है ना, आपके फ्यूचर को लेकर हो या पास्ट प्रेजेंट को लेकर हो। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिससे लेकर आप बिल्कुल, अ, तनाव में हो, प्रॉब्लम्स में हो, डिप्रेशन में आप चले गए हो। तो चलिए सबसे पहले आज देखते हैं कि आपकी लाइफ की प्रॉब्लम्स क्या है और ईश्वर आपको क्या संदेश देना चाहते हैं, ईश्वर का गाइडेंस आपके लिए क्या है, आपको क्या करना चाहिए, किन चीज़ों को अवॉइड करना है, किन चीज़ों को अपनी लाइफ में अप्लाई करना है और आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। इन सारी चीज़ों पर आज की रीडिंग हमारे होने वाली है गाइस। हम क्या करते हैं कि सिर्फ लव रीडिंग्स को देखते हैं, है ना, ज़्यादातर हमारी, अ, <clears throat> हम इसी चीज़ को लेकर प्रॉब्लम में होते हैं, है ना, रिलेशनशिप को लेकर प्रॉब्लम में होते हैं। पर इन सारी चीज़ों से छुटकारा पाने का सिर्फ एक ही एक तरीका है, वो है अपने आप को पॉजिटिव रखना, अपने आप को हील, हील करना, अपने आप को उस दर्द से बचाने की कोशिश करना, है ना। तो इसी वजह से ईश्वर का गाइडेंस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है और हमें ऐसी रीडिंग्स को अवॉइड नहीं करना चाहिए, इसे हमें देखना चाहिए ताकि हम लाइफ में, अ, उन तकलीफ़ों से निकल पाए, आज़ादी पा सके, मुक्ति पा सके और अपने लाइफ में एक डायरेक्शन हमको मिल सके, ठीक है। तो गाइज आज की रीडिंग में जो है पाइल सिलेक्शन आपको अपने नाम के लिए करना है, क्योंकि हम आपकी ही एनर्जीज देखने वाले हैं और आपको ईश्वर क्या बताना चाहते हैं, उनका गाइडेंस आपके लिए क्या है गाइज। तो पाइल नंबर वन में है A C E G I K M O Q S U W और वाई, ये है हमारा pile number one, A C E G I K M O Q S U W Y. Pile number two में है B D F H J L N P R T V X और Z, B D F H J L N P R T V X और जेड। तो गाइस फटाफट से हो जाइए पॉजिटिव एनर्जी में और देखते हैं कि आपकी परेशानियां, आपकी ज़िंदगी का दर्द दुख क्या है जो ईश्वर को नज़र आता है और आपको लाइफ में आगे क्या करना चाहिए, कैसे बढ़ना चाहिए। आई होप आपने पाइल सेलेक्ट कर ली है गाइस। ये है हमारा पाइल नंबर वन। सबसे पहले हम यूनिवर्स की तरफ से ही देखते हैं कि क्या निकल कर आता है आपके लिए।
सेलिब्रेशन नंबर थ्री यहाँ पर निकल कर आया है गाइस तो बहुत एक खूबसूरत बदलाव होने वाला है आपके लाइफ में। इस कार्ड को देखकर ये लगता है कि काफ़ी लंबे वक्त से आपने अपनी लाइफ को एंजॉय नहीं किया है, आपने खुशियाँ नहीं मनाई है, आपके चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं आई है, तो वो वक्त अब आ रहा है पाइल नंबर वन। साथ में दो कार्ड आए हैं, टर्निंग इन और क्रिएटिविटी का। एक और निकालते हैं। स्लोइंग डाउन की एनर्जी यहाँ पर निकल कर आया है। चलिए गाइस, सबसे पहले मैं इन कार्ड्स के बारे में ही आपको बताती हूँ कि ईश्वर आपको इन कार्ड्स के ज़रिए क्या संदेश देना चाहते हैं। उसके बाद हम टैरोट से भी रीडिंग करेंगे, ठीक है। पहले इन कार्ड्स को समझ लें। नंबर थ्री, नंबर फोर यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है और नंबर थ्री दो बार रिपीट होकर आया है। तो ईश्वर आपको सबसे पहले ये बता रहे हैं गाइस, पाइल नंबर वन, कि आपकी ज़िंदगी देखिए इस कछुए की जैसे हो गई है। देखिए स्लोइंग डाउन यहाँ पर जो एनर्जी आई है वो आपके लाइफ के स्टकनेस को दिखा रहा है कि आप किस कदर अपनी ज़िंदगी में ना आगे बढ़ नहीं पा रहे हो। हर चीज़ जो है आपकी रुकी हुई है, किसी चीज़ में आपको प्रोग्रेस नहीं हो रही, ग्रोथ आपको नहीं हो रही है। आपको ऐसा लग रहा है जैसे मानो आपकी ज़िंदगी एक जगह पर रुक गई है, थम गई है और आगे बढ़ने का नाम ही नहीं ले रही है ना। और इस चीज़ को लेकर आप बहुत ज़्यादा परेशान हो, क्योंकि कोई इंसान जब कहीं पर रुक जाता है, अटक जाता है, तो उसको ना अपना फ्यूचर दिखाई देता है, है ना, ना उस फ्यूचर में होने वाली अच्छी चीज़ें नज़र आती है। यानी कि कोई इंसान आगे बढ़ नहीं पा रहा, ना सक्सेस की तरफ बढ़ पा रहा है, ना प्यार की तरफ बढ़ पा रहा है, ना रिलेशनशिप की तरफ बढ़ पा रहा है, ना फ्यूचर के बारे में कुछ सोच पा रहा है। तो ईश्वर आपसे यही कह रहे हैं कि कुछ चीज़ें आपकी ज़िंदगी में ऐसी है जिसने आपको बिल्कुल रोक दिया है। ये स्टकनेस किस वजह से है गाइज, वो डेफिनेटली निकल कर आ ही जाएगा। थोड़ी देर बाद हम जब टैरोट से निकालेंगे तो आपकी स्टक एनर्जी के पीछे की वजह क्या है वो भी हम देख देख पाएंगे, ठीक है। तो पहले आपकी एनर्जी समझ लेते हैं। आप में से कुछ लोग ऐसे हो गाइस जो <clears throat> जो लाइफ में इतना ज़्यादा परेशान हो चुके हो ना, मतलब आपको लोगों ने बहुत सताया है। टर्निंग इनका कार्ड यहाँ पर जो आया है, देखिए इस कार्ड को आप ध्यान से देखिए गाइस, इसमें दिख रहा है कि एक इंसान है जो दुनियादारी से जो है दूर हो रहा है, जो ऊपर वाले के साथ बहुत ज़्यादा you know connection में है, जो मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ईश्वर की प्रार्थना कर रहे हैं, ईश्वर की तरफ अपना ध्यान लगा रहे हैं, है ना। और आपको ये करने की इसके पीछे की वजह ये है गाइस कि आपके पीछे अगर आप देखोगे तो बहुत सारे शैतान आपको नजर आएंगे जो आपको परेशान करने की कोशिश करते हैं। तो मतलब आपने ज़िंदगी में बहुत सारे बुरे बुरे लोगों का भी सामना किया है जिन्होंने आपको कहीं ना कहीं ईश्वर की तरफ you know धकेल दिया है। आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी हुई है, आपने जो है <clears throat> ऊपर वाले से जो है अपना एक बहुत अच्छा नाता बनाया है। अभी आपको अब परवाह नहीं है कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं या लोग आपके बारे में क्या कहते हैं। आप जो है अब मतलब आप जो है इन लोगों से अब दूर ही रहते हो। आपने कहीं ना कहीं अपने आप को ऐसे बुरे लोगों से, बुरी शक्तियों से, बुरी एनर्जी से आपने उनसे अपना रिश्ता तोड़ दिया है और आप जो है आप अपने आप में ही जो है आप आप अपने आप को ही ढूंढ रहे हो, आप अपने आप को ही तलाश करते हुए यहाँ पर नजर आए हो। तो आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी यहाँ पर हो चुकी है। और जब स्पिरिचुअल अवेकनिंग होती है वो किस वजह से होती है, क्योंकि लोग लोगों पर से हमारा भरोसा उठ जाता है, हमें लोगों की सच्चाई पता चल जाती है और हम जो है अब उन पर भरोसा नहीं करते, हम सिर्फ ऊपर वाले पर ही भरोसा करते हैं, ठीक है। तो ज़िंदगी ने, मुझे लग रहा है कि आपको ज़िंदगी ने और लोगों ने बहुत सारे पाठ सिखा दिए हैं, है ना। अब अब यहाँ पर आया है क्रिएटिविटी का कार्ड। ईश्वर चाहते हैं गाइस कि आप ज़िंदगी में कुछ अच्छा करो, ठीक है। ईश्वर आपको बिल्कुल इस तरीके से रुका हुआ देख नहीं पा रहे। उनकी चाहत है कि आप अपने सारे आप में जो टैलेंट है उसे आप जो है निखारो, अपने टैलेंट को जो है एक्सपोज करो, आप कुछ ना कुछ क्रिएटिव लाइफ में करो। आपका जन्म जो है इस तरीके से रुक जाने के लिए, अधूरा ज़िंदगी जीने के लिए या you know life में कुछ नहीं करने के लिए इस तरीके से आपका जन्म नहीं हुआ है गाइस। आपका लाइफ पर्पस कुछ अलग है। आप ना लोगों को बहुत सारी चीज़ें सिखा सकते हो, आप में वो सारे टैलेंट है, वो सारा गुण जिसे हम कहते हैं वो गुण है, पर कहीं ना कहीं आपने अपने इस सारे टैलेंट को जो है नज़रअंदाज यहाँ पर किया है। क्रिएटिव बनाकर तो भेजा ही है आपको ऊपर वाले ने, पर आप उन सारी चीज़ों का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, यूज़ नहीं कर रहे हो गाइज़। कहीं ना कहीं अपने आप में ही आप रह गए हो, खो गए हो गाइज़, है ना। तो अब आपको जो है अपने इस इस क्रिएटिव साइड को जो है निकालने की ज़रूरत है, लोगों के सामने एक्सपोज करने की ज़रूरत है कि आप क्या कर सकते हो ज़िंदगी में, है ना। तो प्लीज़ इस स्लोइंग डाउन की एनर्जी से निकलिए। और नंबर थ्री यहाँ पर फिर से देखिए सेलिब्रेशन का आया है, जो ये बता रहा है कि बहुत जल्द आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ वापस आ रही है। जहाँ पर आप अभी मायूस हो, जहाँ पर आपको किसी और पर भरोसा नहीं है, वहीं पर जो है एक ऐसा वक्त आ रहा है जब आप जो है खुशियाँ मना रहे हो, आप जो है लोगों के साथ घुल मिल रहे हो, सेलिब्रेशन आपकी ज़िंदगी में ऊपर वाला भेज रहा है, खुशियाँ आप मनाते हुए यहाँ पर नजर आए हो, ठीक है। तो जो तकलीफ़ें अभी आपको मिल रही है, है ना, उससे जो है आपको मायूस नहीं होना है। ये आने वाला जो वक्त है जो आपकी ज़िंदगी में बाहर लेकर आ रहा है, उसके लिए जो है आपको प्रिपेयर होना है, आपको तैयार होने की ज़रूरत है गाइस, ठीक है। तो ये चार मैसेज जो है हमें यूनिवर्स की तरफ से मिले हैं। चलिए देखते हैं अब टैरोट से आपके लिए क्या निकल कर आता है कि वजह क्या है। <clears throat> ये जो आपकी एनर्जीज यहाँ पर स्लो हुई है गाइज, इसके पीछे की वजह, कारण क्या है, उस कारण को देखने की कोशिश करते हैं और ईश्वर यहाँ से भी आपको कुछ गाइडेंस देंगे। चलिए गाइस, मैंने कर ली है शफलिंग, अब निकालते हैं यहाँ से कुछ कार्ड्स। <clears throat> अच्छा, दो कार्ड साथ में निकल कर आए हैं, मैजिशियन आ गया है, उसके बाद हमें यहाँ पर सिक्स ऑफ सोर्ड्स भी मिल चुका है गाइस। मैंने कहा ना कि आप में एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, क्योंकि यहाँ पर टर्निंग इन का कार्ड आया है। आपने, मुझे लगता है कि आपने वो बुरी संगतें छोड़ दी है, जिन लोगों से आपको हमेशा दर्द मिला है या जिन लोगों ने हमेशा आपका फ़ायदा लिया है ना, आप अब उनसे दूर हो रहे हो। आपको अपनी जो है वैल्यू समझ में आने लगी है यहाँ पर। आप बहुत स्पिरिचुअल इंसान हो गाइज, आप ना ईश्वर के बंदे हो, समझ गए। आप कभी कुछ गलत नहीं करते। ईश्वर का जो है भेजा हुआ एक, एक ऐसा इंसान हो आप जिसे जो है शायद दर्द मिल रहा है अभी, है ना, पर दर्द उन्हीं लोगों को मिलता है जिनका जीवन का उद्देश्य कुछ और होता है। ऐसे दर्द से ही जो है आप ना निकलते हो और आप कुछ अच्छा करते हो ज़िंदगी में। मैजिशियन का कार्ड यहाँ पर निकल कर आया है आपके लिए, देखिए चैरिट भी आया है। बहुत पावर है गाइज आप में, पाइल नंबर वन, बहुत पावर है आप में, पर कहीं ना कहीं आप, मुझे लगता है कि आप अपनी इस पावर का नज़रअंदाज कर रहे हो, है ना। आपने जो है अपने आप से खिलवाड़ कहीं ना कहीं किया है गाइज, आप समझ नहीं पा रहे हो, अपने लाइफ पर्पोज को भी समझ नहीं पा रहे हो। टावर, अच्छा, तो स्लोइंग डाउन जो आप, आपकी जो ज़िंदगी अभी यहाँ पर रुकी है उसके पीछे स्लोइंग डाउन कुछ, कुछ टावर यहाँ पर आया है गाइज, कुछ हुआ है आपकी ज़िंदगी में। एस ऑफ कप्स आया है। वाह, हेरोफेंट आया है गाइज, और यहाँ से भी जो है बॉटम ऑफ द डेक में हमें एस ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी मिली है। चलिए दूसरे डेक से भी कुछ कार्ड्स निकालते हैं।
फिर से हेरोफेंट यहाँ पर रिपीट होकर आया है गाइस। मैं आपसे क्या कहूँ अब, मतलब देखिए सारे के सारे जो है ना स्पिरिचुअल कार्ड्स निकल कर आए हैं आपके लिए, यानी कि आपकी तो डेफिनेटली आपकी अवेकनिंग हो चुकी है, आपका अंतरात्मा जाग चुका है, है ना। आप, आप एक अच्छे इंसान हो, सच्चे इंसान हो, और ऐसे लोगों के की ही जो है स्पिरिचुअल अवेकनिंग होती है। हर्मिट एक साधु का, सॉरी हेरोफेंट जो है एक स्पिरिचुअल अवेकनिंग का कार्ड होता है। ज्ञान देना, लोगों को हील करना, मुझे लगता है कि आपका लाइफ पर्पोज ये है गाइज। आपको किसी और चीज़ के लिए बनाया गया है, यू नो। आप, आप अगर चाहो तो बहुत सारे लोगों को आप हील कर सकते हो, आप उनको समझा सकते हो, आप उनको उनके दर्द से निकाल सकते हो, क्योंकि आपने खुद ने ही ज़िंदगी में बहुत ठोकरें खाई है, बहुत धक्का खाया है गाइज। आपने टावर जैसी चीज़ों का आपने सामना किया है। बहुत साफ मन है आपका पाइल नंबर वन, जित-, जितना भी मैं कहूँ ना कम है। बहुत प्योर आपका हार्ट है, एक ऐसा दिल दिया है आपको भगवान ने ना, और उस दिल पर बहुत चोट लगी है। एम्परर आया है यहाँ पर गाइज, और <clears throat> एट ऑफ कप्स आ गया है। तो मैं दो कार्ड्स और निकालूंगी गाइज, छह कार्ड्स। एस की एनर्जी आज की रीडिंग में तीन तीन जो है एस के कार्ड्स निकल कर आए हैं। नंबर वन आज आप बहुत, आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है guys. Ace of wands, ace of swords और एस ऑफ कप्स तीनों ही यहाँ पर आया है। टू ऑफ सोर्ड्स आ चुका है गाइज, और यहाँ से जो है हाई प्रिस्टेस की एनर्जी निकल कर आई है। तो चलिए गाइज अब आपको साइन और एलिमेंट की तरफ लेकर चलते हैं। आज की रीडिंग में टॉरस की एनर्जी, एरिस की एनर्जी और, अ, कैंसर की एनर्जी बहुत स्ट्रांग नजर आ रही है, और पाइसेस की एनर्जी भी स्ट्रांग है गाइज। इसके अलावा वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, और यहाँ पर फायर साइन भी है लियो, सैजिटेरियस, एरिस, सिंह, धनु और मेष राशि। तो, अ, अर्थ साइन यहाँ पर मुझे नज़र नहीं आई है, पर सिर्फ साइन और एलिमेंट पर हम रुकते नहीं हैं गाइज, एनर्जीज की तरफ बढ़ते हैं। तो देखते हैं गाइज <clears throat> ईश्वर आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा कि आपके कार्ड्स में देखिए, यहाँ से भी मैंने निकाला, आ, टर्निंग इन का कार्ड आया, यहाँ पर भी हेरोफेंट आया है, मैजिशियन का कार्ड, हेरोफेंट तो डबल रिपीट होकर आया है। तो ये सारी चीज़ें ये बता रहा है कि जो, जो टावर आपने मतलब ज़िंदगी में जो धक्का आपको मिला है ना, उस धक्के के बाद जो है आपने अपनी ज़िंदगी को बहुत संभाला है, है ना। आप भले ही आज ऐसे कंडीशन पर हो जहाँ पर आप भले ही लोगों के साथ ज़्यादा हिल घुलते मिलते नहीं हो, लोगों के साथ बातचीत नहीं करते हो, क्योंकि आपको बहुत दर्द मिला है। शायद आपके आसपास के लोगों के द्वारा ही आपको दर्द मिला है, है ना। और इसके वजह से आप उनसे भले ही अपने दर्द और दुख को शेयर नहीं करते, पर आप इतना तो समझ गए हो कि ये ज़िंदगी का दस्तूर क्या है। इस ज़िंदगी में अगर जीना है तो लोगों पर भरोसा कम करना है, ऊपर वाले पर ही भरोसा रखना है। तो आपने कहीं ना कहीं ईश्वर को पहचान लिया है, है ना। पहले हो सकता था कि आप ज़्यादा इन पर भरोसा नहीं करते थे, पर जब आपको दर्द मिला, दुख मिला ना, उसके बाद जो है आपने उनके साथ अपना रिश्ता बहुत स्ट्रांग बना लिया है। और ये सारे कार्ड्स यही बता रहे हैं कि आपका मन बहुत खूबसूरत है, आप वो इंसान हो जिसे ऊपर वाले ने चुना है। कुछ आपकी ज़िंदगी में कुछ अच्छा आप कर सको उसके लिए आपको चुना गया है गाइस। तो टावर यहाँ पर किस वजह से आया, किस वजह से आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई है, आपकी ज़िंदगी रुक गई है, आपकी ज़िंदगी में बाकी कुछ बचा नहीं है और आपने अपना पूरा जीवन जो है ऊपर वाले की तरफ ही समर्पित कर दिया है, ऊपर वाले के ही भरोसे पर जो है आप जो है अपना हर दिन जो है गुजार रहे हो, हर दिन निकाल रहे हो, ऐसा लगता है गाइज। देखिए एट ऑफ कप्स का कार्ड यहाँ पर आया है। अब ये एट ऑफ कप्स का कार्ड क्या बता रहा है, ईश्वर आपसे ये कहना चाहते हैं गाइज कि तुमने ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें खो दी है, ठीक है। आपने इस टावर के बाद मुझे लगता है कि एक एक बहुत अच्छा खूबसूरत रिश्ता, क्योंकि कप, कप्स की एनर्जी है ये, एट ऑफ कप्स की एनर्जी है जो हमेशा रिलेशनशिप को या प्यार को दिखाता है, है ना। तो ईश्वर जानते हैं, ये आपको बता रहे हैं कि तुमने ज़िंदगी में अपने ज़िंदगी से, अपने मन से जो है किसी एक इंसान को खोया है या तुमने प्यार को खो दिया है, जिसके वजह से तुमको लग रहा है कि तुम्हारी ज़िंदगी पूरी बर्बाद हो गई है, ख़त्म हो गई है, है ना। आप अभी अगर मैं आपको अभी देखूँ तो टू ऑफ सोर्ड्स भी यहाँ पर आया है, जो बताता है कि कुछ चीज़ों को लेकर आपके मन और मस्तिष्क में, आपके दिल और दिमाग में जो है कुछ चीज़ों को लेकर बहुत डाउट्स है, अंधेरा है, कन्फ्यूजन है। आप इस कन्फ्यूजन से निकल नहीं पा रहे हो और यही मेन वजह है कि आप जो है ऊपर वाले से ही इन इन यू नो इन तकलीफ़ों का जवाब मांग रहे हो, कि डायरेक्शंस आप मांग रहे हो, रास्ते आप जो है इनसे पूछ रहे हो कि मैं किस डायरेक्शन पर जाऊं, मैं लाइफ में क्या करूं, मैं खुद के बारे में सोचूं या फिर मैं दूसरों के बारे में सोचूं, मुझे डिसीजंस लेने में जो है तकलीफ़ हो रही है, मैं सच का सामना नहीं कर पा रही, यू ना। आप में से कुछ लोग भ्रम में भी शायद जी रहे हो, कुछ चीज़ों को लेकर भ्रम में आप जी रहे हो, क्योंकि हाई प्रिस्टेस का कार्ड भी यहाँ पर मुझे बॉटम में नजर आया है। अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा आप अपने आप को कंट्रोल करने की भी कोशिश करते हो, पॉजिटिव रखने भी की भी कोशिश करते हो, पर जब बॉटम में हाई प्रिस्टेस की एनर्जी आती है तो ये कुछ नेगेटिविटी को भी दिखा रही है कि एक पल के लिए, देखिए आप टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में हो, एक पल के लिए आप बहुत पॉजिटिव सोचते हो कि नहीं जो भी होगा अब अच्छे के लिए होगा, और दूसरे ही पल हो सकता है कि आप नेगेटिविटी की तरफ चले जाते हो कि नहीं मेरी लाइफ में कुछ अच्छा नहीं होगा, आ, मुझे ऐसे ही ज़िंदगी जीनी होगी, मुझे कभी सफलता नहीं मिलेगी, मुझे सक्सेस नहीं हासिल होगी, मैंने जो चीज़ें खो दी है, जो मुझसे दूर हो चुका है, वो मुझे कभी वापस नहीं मिलेगा। तो आप बहुत ज़्यादा रोलर कोस्टर राइडर पर होगा इस हमेशा जो है नेगेटिव और पॉजिटिव का जो है मिश्रण आपके दिमाग में चल रहा है, ऐसा लग रहा है। पर फिर भी ये जानकर मुझे अच्छा लग रहा है कि ज़्यादातर जो कार्ड्स है वो पॉजिटिविटी की तरफ इशारा कर रहा है कि आपने अभी भी उम्मीदें बाकी रखी है, आपने अभी भी उम्मीदों को खोने नहीं दिया है गाइज। देखिए ईश्वर आपके लिए बहुत सारे वरदान लेकर आ रहा है गाइस। चैरिट का कार्ड यहाँ पर आया है जो दिखा रहा है कि आप में वो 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 पद, वो पोस्ट हासिल करने की शख्सियत आप में है, कैपेबिलिटी आप में है। You know बहुत जल्द ऐसा होने वाला है कि जिस चीज़ को आपने खोया है, वो चाहे कोई भी चीज़ हो, चाहे वो रिलेशनशिप से रिलेटेड हो, चाहे वो पैसे रुपए के मामले में कुछ चीज़ें हो, चाहे किसी पोस्ट को लेकर, पद को लेकर, किसी प्रमोशन को लेकर, कोई भी ऐसी चीज़ जिसे आपने अभी खो दी है, इसे आप ध्यान दीजिए कि आपने क्या खोया है। मुझे जहाँ तक यहाँ पर नजर आता है आपने रिलेशनशिप खोई है, आपने प्यार खोया है, आपने किसी इंसान को खोया है, ऐसा क्योंकि रीडिंग में यही निकल कर आया है, ठीक है। पर ज़रूरी नहीं कि हर इंसान सिर्फ रिलेशनशिप खोकर बैठा है। इस टावर में कुछ भी हो सकता है जिस जिसकी वजह से आप अपने आप को अभी तबाह जैसा महसूस करते हो, है ना। तो ईश्वर आपको यही संदेश देना चाहते हैं कि तुमने जो चीज़ें खोए खोया है, तुम जिसे खोकर अभी बैठे हो, जिसका इंतज़ार तुम कर रहे हो, वो चीज़ें तुम्हारी ही है, तुम्हें वो चीज़ें वापस मिलेगी। क्योंकि चैरिट देखिए उन सारी चीज़ों को हासिल करने का एनर्जी होता है कि आप उन चीज़ों को हासिल करने के बाद आप ना एक आप रूलिंग पोजीशन पर होने वाले हो कि जब इंसान किसी चीज़ को मेहनत करके, इंतज़ार करके, बहुत दर्द और तकलीफ़ों के बाद जब वो पाता है ना गाइस, तो उस सक्सेस का एक घमंड ही कुछ अलग सा होता है। तो वो पद, वो सक्सेस जो है आपको चैरिट के रूप में यहाँ पर मिल रही है। अब यहाँ पर वर्ल्ड का कार्ड भी आया है जो बता रहा है गाइस कि देखिए आपका ये साइकिल कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है। अभी आपको लग रहा है कि टावर के बाद जो है सारी चीज़ें जो है चली गई है, मेरे हाथ से सब कुछ छूट गया है, मेरा हाथ खाली हो चुका है, मेरे हाथ में कुछ नहीं बचा है ना, और इसी वजह से आप कहीं ना कहीं मायूस भी हो रहे हो। तो ऊपर वाला आपको यही संदेश दे रहा है कि कुछ खत्म नहीं हुआ है, कुछ भी ख़त्म नहीं हुआ है। ये तो एक जर्नी है, ये एक सफ़र है जिस पर जो है तुम्हें अभी लग रहा है कि सारी चीज़ें मैंने खो दी है, पर अभी तो हासिल करना बाकी है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो तुमको मिलनी बाकी है गाइस, ठीक है। तो ये कर्मा है, ये साइकिल है जिसके वजह से अभी ये टावर आया है गाइस। पर बहुत जल्दी आप उस मुकाम पर पहुँचने वाले हो जहाँ पर जब आप पहुँचोगे उसके बाद आपका, आपको जो है वापस पीछे मुड़कर देखने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी चीज़ों में आपकी जो है न्यू बिगिनिंग हो रही है। देखिए प्यार के मामले में भी आपको जो है बरकत हासिल हो रही है, आपका नया एक जर्नी यहाँ पर सफ़र स्टार्ट हो रहा है, आपकी तरफ लव ऑफर्स आ रहे हैं। पाइल नंबर वन, एक बात मैं आपको बता दूं, आप में से कई लोगों की ना अगर रिलेशनशिप को लेकर प्रॉब्लम्स हो रही है और आप ये रीडिंग देख रहे हो तो मैं आपको इतना तो दावा कर दूं कि आपकी जो है जो, जो जिस इंसान से आपका रिश्ता है या जिससे आप प्यार करते हो और जिसे आप खोकर बैठे हो, उस इंसान के साथ ही आपका कर्मा जुड़ा हुआ है, उस इंसान के साथ ही आपका साइकिल है। क्योंकि देखिए हायरोफेंट आज की रीडिंग में डबल निकल कर आई है।
और ये हायरोफेंट का कार्ड होता है लव मैरिज का कार्ड, यानी कि अगर मैरिज को लेकर आप परेशान हो, मैरिज जो है अगर आपकी टूट गई है, आ, आपकी सगाई टूट गई है, आपका रिलेशनशिप अगर ब्रेक हो चुका है, ये टावर अगर ये दिखा रहा है, तो आप देखिए उसी चीज़ को वापस इस साइकिल के ज़रिए जो है इसी चीज़ को वापस आप पा रहे हो। आपकी एक सक्सेसफुल मैरिज लाइफ यहाँ पर हो रही है उसी इंसान के साथ जो अभी आपके पास नहीं है, जो अभी आपसे दूर हो गया है। लव ऑफर्स भी आपको जो है मिल रहे हैं, प्यार में नई शुरुआत आपकी हो रही है। जो चीज़ें जो भी चीज़ें आपकी लाइफ से अभी दूर हुई है गाइस, देखिए वही चीज़ आपके पास वापस लौट कर आई है। सिक्स ऑफ सोर्ड्स हमेशा जो है ट्रैवलिंग को दिखाता है, जगह चेंज करने को दिखाता है। हो सकता है कि आप कहीं पर शिफ्ट हो रहे हो या फिर आपकी तरफ कोई चीज़ शिफ्ट होकर आ रही है, ठीक है। ट्रैवलिंग एडवेंचर यहाँ पर आपकी लाइफ में नजर आ रहा है, यानी कि इस स्टक एनर्जी से जो आपकी रुकी हुई ज़िंदगी थी उसमें जो है अब आपको बरकत मिल रही है। आप उस जगह पर जा रहे हो, आप ट्रैवल कर रहे हो, खुशियों की तरफ आप ट्रैवल कर रहे हो, आप मैनिफेस्टेशन की तरफ ट्रैवल कर रहे हो, आप अच्छी अपॉर्चुनिटी की तरफ ट्रैवल कर रहे हो, और सेम वाइस वर्सा वही चीज़ें जो है आपकी तरफ ट्रैवल कर रही है, आपकी तरफ आ रही है। तो बहुत अच्छा खूबसूरत जो है आपका आने वाला समय है गाइस। पर आप, मुझे लग रहा है कि अभी अभी जो पल आपने देखे हैं ना, जो टावर आपने देखा है, उसकी वजह से कहीं ना कहीं आप घबराए हुए हो, घबराहट में मुझे आप नज़र आते हो, क्योंकि हाई प्रीस्टेस का जो कार्ड है वो अंदर ही अंदर घुटन का कार्ड होता है, अंदर ही अंदर बहुत सारे इमोशंस को दबाने का कार्ड होता है, सीक्रेट्स को दबाना है, बातें किसी को शेयर नहीं करनी है। और आपको देखकर तो लग ही रहा है कि आप सिर्फ ऊपर वाले से ही कम्युनिकेट कर रहे हो, ऊपर वाले से ही जो है आप सारी चीज़ें मांग रहे हो, आप किसी और के साथ अपना दुख दर्द तकलीफें कुछ भी शेयर नहीं कर रहे हो। पाइल नंबर वन, तो बिल्कुल भी आपको जो है ज़्यादा ओवर थिंकिंग नहीं करनी है गाइस। देखिए यहाँ पर एम्परर का कार्ड आया है, अब ये भी यही दिखा रहा है कि आपने, आप बहुत समय से चुप हो, है ना। आप, आप किसी के साथ, मुझे लग रहा है कि आप कम्युनिकेशन करने के लिए भी बेकरार हो, आपकी ये जो चुप्पी है वो टूट नहीं रही। आप किसी के साथ कोई भी चीज़ें, यू ना, अपनी ज़िंदगी का कुछ भी चीज़ आप किसी के साथ नहीं शेयर कर पा रहे हो। बहुत ज़्यादा साइलेंस आप में आ गया है, खामोशी आपकी ज़िंदगी में आ गई है, और आप जो है बिल्कुल भी ना अपनी फैमिली से अच्छे ढंग से बात कर रहे हो, ना दोस्तों को कुछ बातें बता रहे हो, ना बाहर निकल रहे हो, जैसे कि खुशियाँ जैसे कि आपके उस बंद कमरे के अंदर ही है। तो ये चुप्पी, ये नाराज़गी, ये दर्द, ये तकलीफ़ें जो भी आपकी ज़िंदगी में चल रही है गाइस, ये सारा ख़त्म होने वाला है। ये टावर, इसे आपको भूलना पड़ेगा, इसे आपको भूलना पड़ेगा, आपको अपनी ज़िंदगी से इस टावर को निकाल कर फेंकना पड़ेगा, क्योंकि देखिए ऐसे ऐसे चमत्कार यहाँ पर होने को है गाइस जो कल्पना के परे है। देखिए मैजिशियन का कार्ड यहाँ पर आया है जो बता रहा है कि ईश्वर आपको पावर्स देंगे, उन चीज़ों से लड़ने की ताकत आपको देंगे जिन चीज़ों ने आपको अभी गिराया है, आपको अभी जो है बिल्कुल आपको, आपने अपनी ज़िंदगी का संतुलन कहीं ना कहीं खो दिया है गाइज, है ना। उस संतुलन को बनाने के लिए भी जो है ऊपर वाला आपके साथ है, ऊपर वाला आपके साथ खड़ा है, ऊपर वाला आपको ब्लेसिंग्स भेज रहा है। अनएक्सपेक्टेड चीज़ें आपकी ज़िंदगी में होने वाली है, अनएक्सपेक्टेड घटनाएं आपकी ज़िंदगी में होने वाली है और ये जो घटनाएं होने वाली है वो टावर नहीं होंगे गाइज, ये टावर आकर आपकी ज़िंदगी में गुजर चुका है, ठीक है। ये अब जो ब्लेसिंग्स आने वाली है वो आपकी ज़िंदगी को पूरी तरीके से बदलने वाला है, क्योंकि आपने अपना कर्मा यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। साइकिल ने दिखा दिया है कि अब जो है आपकी ज़िंदगी बिल्कुल बदलेगी, इसमें सुधार आएगा, इसमें जो है चमत्कार होंगे, इसमें अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होने वाली है और बहुत सारी चीज़ों पर जो है आपकी न्यू बिगनिंग होने वाली है। यानी कि अब आप रुकोगे नहीं, आप रुकोगे नहीं, अब आपका पीछे रह जाने का जो वक्त है वो चला गया है। अब आप सिर्फ आगे ही आगे बढ़ोगे, सक्सेस की तरफ आप आगे बढ़ोगे, प्यार की तरफ आप, आप आगे बढ़ोगे, मैरिज की तरफ आप आगे बढ़ने वाले हो, पैशनेट वे में आगे बढ़ने वाले हो। सेलिब्रेशन आपकी ज़िंदगी में हो रहा है गाइस, क्योंकि ईश्वर वाला आपके साथ है, उनकी ब्लेसिंग्स आपके साथ है और आपको जो है ध्यान देना है आपकी, आप में वो कौन से गुण है जिसे आप, आ, जिसे आप दिखा सकते हो लोगों को, जिसे आप कर सकते हो, उस क्रिएटिविटी को पहचानो, है ना, अपने अपने लाइफ पर्पस को पहचानो कि आपकी ज़िंदगी का उद्देश्य क्या है और उसकी तरफ आपको आगे बढ़ना है गाइज। और सारी चीज़ें घूम फिर करना आपके ही तरफ आने वाली है, ठीक है। तो ईश्वर आपसे चाहते हैं कि प्लीज़ आप इस हाई प्रिस्टेस की एनर्जी देखिए, यहाँ पर भी मुझे लवर्स की एनर्जी नज़र आई है, है ना। तो मुझे बहुत लग रहा है कि टावर आपकी ज़िंदगी में कुछ चीज़ों को लेकर आया है। हो सकता है कि आपने किसी अपने को भी, अपने को खो दिया है, ठीक है, किसी अपने को खो दिया है, किसी रिश्ते को खो दिया है। तो इस नेगेटिव एनर्जी जो यहाँ पर आपके दिमाग में है, इसे आपको जल्द से जल्द निकालना है गाइस, ठीक है। और आप अपने आप को जो है बिल्कुल प्रिपेयर कीजिए, तैयार कीजिए ईश्वर के उन गिफ्ट्स के लिए जो आपको मिलने वाली है। इस सेलिब्रेशन के लिए आपको खुद को रेडी करना है गाइस, ठीक है। तो गाइस चलिए एंजल की तरफ से एक मैसेज देखते हैं। ट्रस्ट का कार्ड यहाँ पर आया है, बिल्कुल जिस पर आपने अभी तक भरोसा किया है, यानी कि ऊपर वाले पर जो आपका दिख रहा है ना, यहाँ भरोसा दिख रहा है गाइस, उस पर भरोसा करना आप बिल्कुल भी मत छोड़िए। वही है जो आपकी नैया पार करेंगे, ठीक है, यही है जो आपका साथ देंगे। आपको बिल्कुल इन पर भरोसा नहीं छोड़ना है, खुद पर भरोसा नहीं छोड़ना है। हमेशा थोड़ी दर्द रहता है गाइस, समझो इस बात को, हमेशा दर्द नहीं रहता है। वक्त के साथ दर्द भी गायब हो जाता है, वक्त के साथ चीज़ें बदल जाती है, वक्त के साथ ना यादें भी धुंधली होने लग जाती है। तो वक्त बहुत बलवान होता है, उस वक्त का जो है इंतज़ार करो, अच्छे वक्त का इंतज़ार करो। पाइल नंबर वन, SAI BABA की तरफ से आपके लिए क्या है?
देखिए वही बात अभी मैंने चंद सेकंड पहले मैंने आपसे क्या कहा था कि ईश्वर आपके साथ है। मैंने कहा था कि नहीं कि बाकी कोई और हो ना हो, ऊपर वाला आपके साथ है। और यहाँ पर SAI BABA ने आपसे कहा था यू आर नॉट अलोन, आप अकेले नहीं हो, I am with you in every situation, तुम्हारी हर मुश्किल घड़ी में मैं तुम्हारे साथ हूँ। तो आपको फिक्र करने की क्या ज़रूरत है जब ऊपर वाला आप पर मेहरबान है गाइज, जब ऊपर वाले के बंदे हो आप, ऊपर वाले की ब्लेसिंग्स क्या है आपके ऊपर, तो आपको किसी भी परिस्थिति से घबराने की ज़रूरत नहीं है, डरने की ज़रूरत नहीं है गाइज। वो आपको निकाल लेंगे, हर तकलीफ से आपको ईश्वर जो है निकाल लेंगे गाइज, समझ गए। तो गाइज ये थी आपकी वो रीडिंग जहाँ पर अभी तो जो नज़र आया है वो थोड़ा सा दर्द वाला ही एनर्जी है आपका, है ना। आप थोड़ा सा भरोसा नहीं कर पा रहे हो लोगों पर, पर कोई बात नहीं, लोगों पर भरोसा करने की ज़रूरत भी नहीं है, ऊपर वाले पर भरोसा करो। आने वाला वक्त आपकी तरफ जो है सक्सेस लेकर आ रहा है, प्यार लेकर आ रहा है, आपको एक ऊंचा पोस्ट आपको मिल रहा है। अनएक्सपेक्ट अनएक्सपेक्टेड वे में जो है चीज़ें आपकी ज़िंदगी में बदलने वाली है, चमत्कार कुछ ऐसे होने वाले हैं जो आपको इस टावर से निकाल कर बाहर ले आएगी गाइज, ठीक है। तो इतना कहते हुए गाइज अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye guys. Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी pile number two B D F H J L N P R T V X और जेड पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है, चलिए देखते हैं गाइस कि ईश्वर आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। अ, मेरी तबीयत बहुत आज मुझे सर्दी जुकाम लगी हुई है गाइस, तो आवाज़ थोड़ी डिफरेंट आपको लग सकती है। बहुत मुश्किल से मैं रीडिंग कर रही हूँ। आप जानते हो कि रीडिंग जो है बोलने का ही काम होता है, बोलना पड़ता है, एक एक घंटे बोलना पड़ता है, है ना। और मुझे बोलने में बहुत तकलीफ़ हो रही है, फिर भी मैं आज इम्पोर्टेंट टॉपिक था तो मैं रीडिंग कर रही हूँ गाइस। तो आवाज़ से परेशान नहीं होना कि मेरी आवाज़ बदली बदली अगर आपको नज़र आ रही है, सुनाई दे रही है तो ठीक है। सबसे पहले यूनिवर्स की तरफ से देखते हैं आपकी एनर्जीज क्या है। क्रिएटिविटी का पहला मैसेज आपके लिए आया है, पहचानो खुद को गाइस। पाइल नंबर टू, अपने आप को पहचानो, अपनी ज़िंदगी को ना ऐसे ही उदासी में, तकलीफ़ में, दर्द में वेस्ट मत करो। डोंट वेस्ट योर लाइफ, ठीक है। देखिए यहाँ पर ईश्वर ही कह रहे हैं आपको कि कुछ करो ज़िंदगी में। जो चीज़ें आप में है ना, जो वरदान के स्वरूप आपको मिली है, हर इंसान में कोई ना कोई क्वालिटीज़ होती है, कोई ना कोई खूबी होती है, है ना, कुछ ना कुछ करने की इच्छा होती है, एम्स होते हैं, गोल्स होते हैं, तो आप जो है शायद वो कर नहीं रहे हो। आपको जो वरदान मिला है, जिस चीज़ में आप महारत हासिल किए हुए हो, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो सिंगिंग हो, आपको एक बहुत अच्छा आवाज़ आपको ऊपर वाले ने दिया है, या आप आर्टिस्ट हो, डांस आप अच्छा करते हो, या आप कुकिंग में माहिर हो, या आप एजु-, आप पढ़ाई लिखाई में अच्छे हो, है ना। कुछ चीज़ें ऐसी है जिसमें आपको माहिर बनाकर भेजा है। तो please don't waste your life. ऊपर वाला सबसे पहले ही बात आपको यही कह रहा है कि आप अपने आप को पहचान नहीं रहे हो, बदलाव की ज़रूरत है। चेंज यहाँ पर आया है। देखिए गाइस, नंबर टेन, नंबर थ्री, दो कार्ड्स और निकालेंगे। <clears throat> Ripeness, number nine, going with the flow. तो ये चार कार्ड जो है ऊपर वाले ने आपके लिए भेजे हैं। चलिए देखते हैं इन कार्ड्स का मतलब क्या है, ये कार्ड्स आपको क्या संदेश देना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं, क्योंकि ऊपर वाले के मैसेज में, हर मैसेज में एक गाइडेंस होता है गाइस, जिसे हम नज़रअंदाज कर देते हैं, है ना। तो चलिए इन कार्ड्स का मतलब क्या है देखते हैं। गाइज आज के इन कार्ड्स में ना सारे के सारे चीज़ें यही इशारा कर रही है कि ऊपर वाला चाहता है कि आप अपनी ज़िंदगी में कुछ बदलाव लेकर आओ, कुछ चेंजेस लेकर आओ। देखिए क्रिएटिविटी का कार्ड यहाँ पर आया है, साथ में जो है रिपनेस का कार्ड आया है। ये दोनों ही कार्ड बता रहे हैं कि जैसे एक फल होता है ना, वो पकने के बाद वो रेडी हो जाता है, है ना, रेडी हो जाता है कि, आ, कि तुम्हारा काम अब ख़त्म हुआ, तुम्हें वो सारे गुण है, तुम्हें टेस्ट है, है ना, तुम्हें हर चीज़ है, खूबसूरती है, तुम्हें रंग है, तुम्हें टेस्ट है, स्वाद है तुम्हें, अब तुम तैयार हो चुके हो। तो यहाँ पर भी क्रिएटिविटी का कार्ड आया है, यानी कि ईश्वर आप में वो सारी चीज़ें देख रहे हैं कि आप में, आप भी बिल्कुल इस फल की तरह हो जो जिसमें सारी योग्यता है, आप फुलफिल्ड हो, आप पूर्ण हो, आप में किसी चीज़ की कमी नहीं है। कहने का मतलब समझ रहे हो, ईश्वर क्या देख रहे हैं आप में कि तुम में किसी चीज़ की भी कमी नहीं है, पर तुम अपनी वैल्यू को क्यों नहीं पहचान रहे, तुम्हें क्यों लगता है कि तुम खट्टे हो, जबकि मैंने तुम्हें जो है मीठा बनाकर भेजा है। तुम्हें अपने आप में खट्टाई ही क्यों नज़र आती है, तुम्हें, तुम्हें जो है अपने आप में बुराई ही क्यों नज़र आती है, तुम्हें अपने वो गुण क्यों नज़र नहीं आते जो मैंने तुम्हें देकर भेजे हैं, क्यों अपने टैलेंट को नहीं पहचान रहे, क्यों अपनी खूबियों को नज़रअंदाज कर रहे हो। तो आप में वो सारी खूबियाँ हैं गाइज। ऊपर वाला आपसे ये कह रहे हैं कि तुम्हें वो सारी खूबियां हैं, पर तुम उन चीज़ों को नज़रअंदाज कर रहे हो। बदलने की ज़रूरत है, अपनी सोच को बदलने की ज़रूरत है, आपको अपनी ज़िंदगी को बदलने की ज़रूरत है, ज़िंदगी को किसी और नज़रिए से देखने की ज़रूरत है गाइस, क्योंकि आपका नज़रिया ही यहाँ पर गलत है। आपको खुद को देखने का नज़रिया ही यहाँ पर गलत है। आपको अपने आप में कुछ अच्छा नज़र ही नहीं आता, पर ऊपर वाले को देखिए आप में कितनी अच्छी चीज़ें नज़र आ रही है। सो प्लीज़ गाइज, बदलाव यहाँ पर ज़रूरी है, गाइडेंस है ये आपके लिए। जो भी आप कर रहे हो उसके, उसके जो है अब आपको ऑपोजिट सोचना स्टार्ट कर देना है।
समझ रहे हो? बिल्कुल ऑपोजिट, जो जो आप जिस नेगेटिविटी में अभी आप हो उससे अब अलग ढंग से आपको खुद को देखना है, खुद को समझना है, खुद को आगे बढ़ाना है। अब यहाँ पर आया है गोइंग विद द फ्लो। देखिए आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़े चेंजेस आने वाले हैं, ठीक है। जो परेशानियाँ हैं वो परेशानियाँ क्या है वो अभी हम टैरोट से निकालेंगे कि आपकी ज़िंदगी की तकलीफ़ें क्या है, है ना। पर उन सारी चीज़ों में जो है बदलाव आने वाला है। देखिए सारी चीज़ें बदलने वाली है आपकी ज़िंदगी में, एक साइकिल यहाँ पर चल रहा है, ठीक है। तो पहले खुद को बदलो, उसके बाद देखिए यहाँ पर वो सारी चीज़ें बदलती हुई आपको नज़र आएंगी। ईश्वर ने कुछ आपके लिए प्लान किया है गाइज, ईश्वर ने आपके लिए कुछ बेहतर बनाकर यहाँ पर रखा है। अभी जो चल रहा है उसे चलने दो, गोइंग विद द फ्लो। जैसे लहरें आपको बहा कर ले जा रही है, जिस डायरेक्शन पर लेकर जा रही है, राइट लेकर जा रही है तो राइट चले जाओ, लेफ्ट लेकर चली जा रही है तो लेफ्ट चले जाओ, दर्द मिल रहा है तो एक्सेप्ट कर लो, खुशियाँ मिल रही है तो एक्सेप्ट कर लो, नाकामयाबियाँ मिल रही है तो भी एक्सेप्ट कर लो, सफलता मिल रही है तो भी एक्सेप्ट कर लो। यानी कि जो जो आ रहा है उसे लेते जाओ, रिसीव करते जाओ, लेते चले जाओ, going with the flow guys. समझ गए? ये इतने खूबसूरत जो है मैसेजेस आपके लिए भेजे हैं ऊपर वाले ने, मैं शॉक्ड हो गई, मैं शॉक्ड हो गई कि ऊपर वाला खुद परेशान है आपको इस एनर्जी में देखकर। यहाँ पर आपके लिए नेगेटिव कुछ निकला है क्या गाइस? नहीं निकला है ना। यहाँ पर देखिए आप क्रिएटिव हो, आप में सारी चीज़ों का गुण है, आप पूर्ण रूप से पूर्ण हो, आप आप में किसी चीज़ की कमी नहीं है, पर फिर भी यहाँ पर चेंज का कार्ड क्यों आया? ये चेंज का कार्ड इसलिए आया कि आप अपने आप को इस चीज़, इस रूप में देख नहीं रहे हो, इसलिए देखने को कह रहे हैं। ईश्वर आपको इस रूप में अपने आप को देखने के लिए कह रहे हैं, इसे फॉलो करने के कह, कह, के लिए जो है बता रहे हैं, बदलाव लाने के लिए कह रहे हैं। इसका मतलब आप इन चीज़ों को नहीं देख रहे, तभी तो यहाँ पर बदल, बदलने के लिए कहा जा रहा है। जैसा चल रहा है उसे आप एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हो, जो घटनाएं आपकी ज़िंदगी में चल रही है उसे आप ना एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हो। तो ईश्वर ने कहा है कि अभी एक्सेप्ट करो, बदलो, अपने आप को बदलो और एक्सेप्ट करो और चलते चलो अपनी ज़िंदगी में। जो हो रहा है होने दो, क्योंकि आने वाला वक्त जो है अब ऐसा नहीं होगा, बदलेगा, बहुत सारी चीज़ें चेंज होगी आपकी लाइफ में। चलिए देखते हैं क्या-क्या चीज़ें चेंज होगी, क्या-क्या चीज़ें जो है बदलने वाली हैं आपकी लाइफ में और अभी <clears throat> क्या-क्या घटनाएं घट रही है। परिवर्तन ही संसार का नियम है गाइस, परिवर्तन होना ज़रूरी है। हमें हमेशा एक जैसा आ, नहीं रहना है और एक जैसी कुछ चीज़ें होती भी नहीं है, आप जानते ही हो ना। पेज ऑफ वैंड्स का पहला कार्ड आया है। <clears throat> चेंज, यहाँ पर देखिए वर्ल्ड का कार्ड आ गया, एस ऑफ पेंटिकल्स, ये फिर से वही का कार्ड, क्रिएटिविटी का कार्ड, ये जो रिपनेस का कार्ड है वो कार्ड है ये गाइज, वो एनर्जी है। मतलब आप में ऊपर वाले को बहुत अच्छी चीज़ें नज़र आती है और शायद ऊपर वाला दुखी भी होता है जब आपको ये ना मायूस होता हुआ देखता है, अपने आप को गुमसुम सा आपको देखता है, तो उनको बहुत दर्द होता है कि मैंने इसे कुछ और के लिए बनाया था, कुछ और चीज़ों के लिए, ताकि ये कुछ अच्छा कर सके ज़िंदगी में, पर ये अपनी वैल्यू नहीं समझ रहा। Five of pentacles, chariot, bottom में नाइन ऑफ कप्स। देखिए इस डेक से भी निकालते हैं कार्ड्स। कुछ चीज़ों को लेकर मुझे लगता है कि आप में ज़िद भी बहुत है गाइस, थोड़े जिद्दी स्वभाव के भी हो आप। देखिए मैं बोल रही थी कि ज़िद्दी हो और फूल का कार्ड आ गया। <laughs> कैसे आ गया फूल का card guys? Ace of pentacles, devil, वाह, चेंज हो रहा है। देखिए मैंने क्या कहा था कि क्या बदलने वाला है, जब मैं टैरोट से निकालूंगी तब पता चलेगा कि ये जो बदलाव यहाँ पर आया है वो क्या है। तो देखिए डेविल आ गया, यानी कि क्या बदलने वाला है गाइस, आप गेस करके बताओ। <clears throat> फोर ऑफ सोर्ड आया है, <clears throat> फोर ऑफ वैंड्स आया है, वाह। सक्सेस हासिल करने से आपको कोई नहीं रोक सकता। देखिए जस्टिस भी आया है। आपको ना सक्सेसफुल होने से कोई ताकत नहीं रोक सकती, ये बात तो तय है। नाइट ऑफ वैंड्स यहाँ पर आया है। तो <clears throat> चलिए गाइस साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। कैंसर की एनर्जी आज की रीडिंग में स्ट्रांग है। इसके अलावा लिब्रा की एनर्जी स्ट्रांग निकल कर आई है और कैप्रिकॉन की एनर्जी भी निकल कर आई है। आ, इसके अलावा अर्थ साइन है सबसे ज़्यादा, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि। फायर साइन है लियो, सैजिटेरियस, एरीज या धनु, मेष राशि। वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। एयर साइन भी है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। यानी कि सारे के सारे साइन और एलिमेंट आज की रीडिंग में मौजूद है। तो मैंने जैसे कि मेरे मुंह से निकला था कि मुझे लगता है कि आप थोड़े ज़िद्दी स्वभाव के भी हो। जब मैं पेज ऑफ वैंड्स को देख रही थी ना तो मुझे वो लग रहा था, है ना, कि <clears throat> ज़िद कौन करता है, एक बच्चा ही ज़िद करता है, मासूम बच्चा ज़िद करता है, जिसके अंदर दुनियादारी को समझने की समझ नहीं होती, लोगों को पहचानते नहीं है, है ना, अपनी मनमर्जियाँ करता है। और आप एक ऐसे रिस्क लेने वाले इंसान भी हो, you know, जो रिस्क लेता है ज़िंदगी में ना, ज़िंदगी को खेल की तरह, जुए की तरह आप देखते हो। मतलब कोई भी चीज़ करने से पहले दो बार सोचोगे नहीं, बस आपको लगा, आपके मन को लगा कि ये सही है तो कर दिया, और उसके वजह से कितनी गलतियाँ आपसे हो जाती है, आप बाद में पछताते हो। फिर करने से पहले सोचोगे नहीं, समझोगे नहीं कि मेरे इस कदम से जो है आ, मेरे ही लाइफ को घाटा हो सकता है या मेरी ही ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स हो सकती है। तो करने से पहले सोचा करो, ठीक है। ये थोड़ा सा मैं अपनी तरफ से आपसे को कह रही हूँ कि करने से पहले सोचा करो, करने के बाद पछता कर कोई फ़ायदा नहीं है गाइस। मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आपने पास्ट में कुछ ऐसी बेवकूफ़ियाँ की है, फूल का कार्ड यहाँ पर आया है, कुछ ऐसी बेवकूफ़ियाँ की है, आंखों पर जो है पट्टियाँ बांध कर जो है आपने कदम आगे बढ़ाए हैं और आप गिरे हो, आप ज़िंदगी में गिरे हो, और इसके इसे हम किसी और को दोष देते हैं, पर गलती तो हमारी है कि हमने हद से ज़्यादा भरोसा कर लिया किसी पर, है ना, जिसके वजह से हमको ठोकर मिली, हम गिर गए नीचे, और अब हम पछता रहे हैं और उसको दोष दे रहे हैं जिसने हमको लगता है कि उसने हमसे ये करवाया है, पर आपका <clears throat> आपको भी तो सेंस देकर भेजा है ना ऊपर वाले ने, आपने वो किया क्यों, है ना। तो इसी वजह से गाइस इस एनर्जी से सबसे पहले आपको निकलना है। आपको कुछ भी करने से पहले, कोई भी फैसला लेने से पहले, चाहे वो किसी पर भरोसा करना हो, चाहे वो प्यार का मामला हो, चाहे वो रिश्ते का मामला हो, चाहे वो दोस्त हो, चाहे वो कैरियर हो, कहीं पर भी कदम बढ़ाने से पहले दस बार सोच लो कि मेरे लिए ये ठीक है या नहीं, ठीक है। ये पहली बात ये है। अब चलिए आपको बताते हैं कि अभी आप प्रेजेंट सिचुएशन में कैसे हो। ईश्वर को क्या लग रहा है कि आप किस मुकाम पर हो, आपकी ज़िंदगी में क्या घटनाएं चल रही है। तो ईश्वर ने तो देखिए आपको पूरा फुल पैकेज बनाकर भेजा है। यहाँ पर भी नाइन ऑफ पेंटिकल्स आया है जो दिखा रहा है कि ज़िद्दी ही नहीं, ज़िद्दी के साथ साथ तो आप ऐसे ऐसे ज़िद्दी हो ना कि आपको किसी के सामने झुकना पसंद नहीं है। भले ही आप अकेले रह जाओगे, है ना, पर आप किसी के सामने झुकोगे नहीं कि मेरी मदद कर दो भाई, मुझे इस चीज़ की ज़रूरत है भाई, मुझे मेरी थोड़ी सी हेल्प कर दो। आप कभी किसी के सामने नहीं झुकोगे, भले ही आपके पास कुछ हो चाहे ना हो, जैस जो है आप उसी में जो है आप अहंकार में रह जाते हो, आप अपने आप में रह जाते हो, इंडिपेंडेंट हो आप, समझ गए। आप बहुत इंडिपेंडेंट सेल्फ सेंटर्ड इंसान हो जो किसी के सामने झुकना पसंद नहीं करता है। पर यहाँ पर नज़र आता है कि किसी ने तो आपको झुकाया है, किसी ने तो आपको झुकाया है, क्योंकि आज आपकी एनर्जीज देखकर मुझे यहाँ पर लग रहा है कि जो इंसान कभी ना परिवार के सामने झुका, ना किसी किसी भी किसी भी चीज़ के सामने आपने घुटने नहीं टेके, वो इंसान मुझे आज किसी के सामने घुटने टेकता हुआ नजर आ रहा है। फाइव ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पर आया है गाइस। फाइव ऑफ पेंटिकल्स दो चीज़ों को दिखा सकता है, एक फाइनेंशियल <clears throat> प्रॉब्लम्स को दिखा सकता है कि फाइनेंशियल चीज़ों को लेकर आप बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हो, ठीक है। फाइनेंसेस के वजह से आप जो है आगे बढ़ नहीं पा रहे हो, आपको जो है दिन रात पैसे रुपए की तंगी लगी हुई है, ये एक चीज़ हो सकती है। अब दूसरे चीज़ पर मैं अगर आऊँ तो जो जिस चीज़ ने आपको झुकाया है वो है रिलेशनशिप, रिश्ता। कोई तो है जिसने आपको अपनी ज़िंदगी से बाहर का रास्ता दिखाया है, कोई तो आपकी ज़िंदगी में ऐसा है जो अभी आपके साथ नहीं है। आपको ऐसा लगता है कि आप उनकी ज़िंदगी में एक बाहर के इंसान हो, आउटसाइडर हो, उनको आपकी परवाह नहीं है, वो अभी आपसे रूठ गए हैं, वो अभी आपसे दूर हो गए हैं, आपको अकेला कर कर चले गए हैं। तो दो चीज़ों को का जो है नज़र यहाँ पर आया है। आप देख लेना कि ये जो एबंडेंट इशूज है ना कि मुझे मुझे वो चीज़ मिल नहीं रही, मैं अकेला हो गया हूँ, वो किस चीज़ को लेकर है, पैसे रुपये को लेकर है या फिर ये जो है प्यार का मामला है, ठीक है। तो आपको कहीं ना कहीं लग रहा है कि आपको लेफ्ट आउट कर दिया गया है, है ना, कि आपको घर से निकाल दिया गया है, किसी के दिल से निकाल दिया है, किसी की ज़िंदगी से निकाल दिया है और ठंड में जो है आपको अकेला करके छोड़ दिया गया है बाहर और आपको आपको साथ देने वाला यहाँ पर कोई नहीं है। तो यहाँ पर ये नज़र आया है। अब देखिए इस बात को फोर ऑफ सोर्ड्स भी प्रूफ कर रहा है कि कुछ चीज़ें तो है जो जिससे जिससे आपने ब्रेक लिया है अभी, कुछ चीज़ें हैं जिससे आपका नाता टूटा है अभी, कुछ चीज़ें हैं जिसके साथ अभी आपका धागा जुड़ा नहीं है। यानी कि फोर ऑफ सोर्ड्स हमेशा एक रेस्ट करने वाली एनर्जी होती है, ब्रेकअप जिसे हम कहते हैं ये। और ये कार्ड सीधा का सीधा देखिए आपको यहाँ पर दिल नज़र आ रहा है, तो सीधा का सीधा कहने का मतलब यही है कि आप अभी अपनी ज़िंदगी में जो है प्यार से कट ऑफ हो गए हो, प्यार अभी आपकी ज़िंदगी में नहीं है, प्यार से आपका या किसी इंसान से जो है आपका जिस जिससे आपने अपना दिल लगाया था वो दिल जो है किसी और ने निकाल कर बाहर फेंक दिया है और आप जो है अभी बिल्कुल आ, बिल्कुल एक ऐसे कंडीशन में हो जहाँ पर किसी के लिए भी आपका दिल नहीं धड़कता, आपका दिल जो है किसी के लिए फीलिंग्स नहीं रखता, आप बहुत कठोर हो गए हो, आप जो है अकेले पड़ गए हो, है ना, क्योंकि आपके दिल में जो है आप किसी को रखने की जगह आपको नहीं मिल रही है। तो किसी ना किसी चीज़ से ब्रेक आपने ज़िंदगी में बिल्कुल लिया है और रिलेशनशिप का ही ब्रेक यहाँ पर आपने लिया है। कुछ लोग ऐसे हो जिसे लग रहा है कि इंसाफ नहीं हुआ मेरे साथ, है ना। आप ये सारी बातें जो मैं बता रही हूँ ये मेरे वर्ड्स नहीं है, ये ऊपर वाले ने आपके लिए चुना है ये कार्ड, समझ रहे हो, जिसमें दिख रहा है कि आपके साथ क्या-क्या हुई है, क्या-क्या हो रहा है और क्या होने वाला है। तो जस्टिस का कार्ड यहाँ पर आया है। अब ये कार्ड बता रहा है कि आपके साथ कभी भी इंसाफ नहीं हुआ है। <clears throat> जो इंसान कभी किसी के सामने झुका नहीं, उस इंसान को ही जो है नाइंसाफ़ी करके यहाँ पर झुकने को मजबूर कर दिया है। तो कुछ ना कुछ आपकी ज़िंदगी में ऐसी घटनाएं हुई है जिसके वजह से जो है आपको हमेशा मन में यही सवाल उठता है कि मेरे साथ ये क्यों हुआ। ऊपर वाले को भी आप जो है ब्लेम करते हो, ऊपर वाले को भी आप दोष देते हो, ऊपर वाले से भी कभी-कभी आप नाराज़ हो जाते हो, ओनली वाई मी, सिर्फ मुझे ही क्यों ये दर्द, मुझे ही क्यों ये तकलीफ, मुझे ही हमेशा क्यों निकल कर बाहर निकल कर जो है फेंक दिया, निकाल कर फेंक दिया जाता है, क्यों मुझे हमेशा अकेला कर दिया जाता है, क्यों मुझे हमेशा दर्द दिया जाता है, क्यों मेरी मासूमियत का हमेशा फ़ायदा उठाया जाता है, है ना। तो ये सारे सवाल आपके मन में है गाइस, जिसका जवाब जो है आप ऊपर वाले से मांग रहे हो और इंसाफ भी आप यहाँ पर मांग रहे हो। कुछ लोगों की ज़िंदगी में यहाँ पर ये नज़र आता है कि देखिए आपकी रीडिंग में ज़्यादातर ना <clears throat> यही नज़र आया है कि रिलेशनशिप को लेकर आपको बहुत प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा है। फोर ऑफ वैंड्स यहाँ पर आया है जो मैरिज का कार्ड होता है, साथ ही साथ ये सक्सेस का कार्ड होता है, एक बहुत मजबूत पिलर का कार्ड होता है, भरोसे का कार्ड होता है, समझ गए। पर इसे अगर मैं देखूँ तो ये जो नाइंसाफ़ी यहाँ पर हुई है वो इसी चीज़ को लेकर हुई है कि आपके भरोसे को तोड़ा गया है। आप किसी चीज़ में जो है हारे हो, देखिए यहाँ पर जीत हासिल करना चाहते हो और यहाँ पर आप हारे हो, ठीक है, आप हार गए हो, आप विक्ट्री नहीं पा सके। हो सकता है कि ये कमिटमेंट को लेकर हो, हो सकता है मैरिज को लेकर कुछ इश्यूज चल रहे हैं, हो सकता है आपकी मैरिज किसी इंसान से तय हो गई थी और वो पूरी नहीं हो पाई, हो सकता है इंगेजमेंट होते होते रुक गई या टूट गई, हो सकता है डिवोर्स यहाँ पर हो रहा है, हो सकता है कि कोई इंसान है जिससे आप प्यार करते थे वो आपसे रूठ कर चला गया है, वो आपको कमिटमेंट नहीं दे पाया है, जिसके वजह से ही आज आप इस तकलीफ में हो, आप इस दर्द में हो कि आज आपका साथ देने वाला कोई नहीं है, है ना। तो ये सारे सारा का सारा जो दर्द तकलीफ है वो नज़र आता है। और मैंने आपसे क्या कहा था कि चेंज का कार्ड यहाँ पर आया है जो बता रहा है कि चीज़ें वैसी नहीं रहेंगी जो अभी है, ठीक है, चीज़ें वैसी बिल्कुल भी नहीं रहेंगी जो अब अभी चल रही है यहाँ पे, यानी कि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बदलने वाली है। सबसे पहले बता दूं पाइल नंबर टू, डबल का कार्ड आया है और आपका जो है यहाँ पर कार्मिक अकाउंट ही बदलने वाला है, आपको अपने कर्मा से मुक्ति मिलने वाली है, ठीक है। इन दो कार्ड्स को अगर आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपको क्यों ये सारी चीज़ें बर्दाश्त करनी पड़ रही थी, अभी ऐसा क्यों हो रहा था, क्योंकि आपका कर्मा यहाँ पर आपका चल रहा था। आप, आप जिस दर्द, दर्द और तकलीफ से गुजर रहे हो उसके पीछे आपका ही कर्मा काम कर रहा था, समझ गए, जिसे आप बदलना है, जो आप बदलने की कगार पर है, आपको मुक्ति मिलने वाली है, सारे प्रॉब्लम से आपको छुटकारा मिलने वाला है और आपकी ज़िंदगी जो है अब बेहतर के लिए बदल रही है गाइस, समझ गए। तो पहला ही काम यहाँ पर इस वक्त क्या कर रहे हैं, आपको इस कर्मा से मुक्ति दे रहे हैं, आज़ादी दे रहे हैं, आपकी एक ज़िंदगी का नया सफ़र यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है इस बदलाव के साथ, इस चेंज के बाद। अब यहाँ पर आपको क्या क्या मिलने वाला है, जो भी आपने संघर्ष किया है ना गाइज, उस संघर्ष का फल आपको मिलने वाला है। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आप नई बिगिनिंग कर रहे हो। एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड यहाँ पर आया है जो दिखा रहा है कि आपकी नई शुरुआत हो रही है।
जो चीज़ें आपकी ज़िंदगी में अभी आपको लग रहा है कि आपके पास नहीं है, जो अभी आपसे छीन ली गई है, जो अभी आपसे छूट गया है, देखिए वहीं पर आपकी नई शुरुआत हो रही है। चाहे वो पैसे रुपए के मामले में हो, चाहे वो रिलेशनशिप के मामले में है, जो आपसे गया है वहीं से जो है आपको ऑफर्स मिल रहे हैं, आपकी बिगनिंग हो रही है। समझ गए गाइस। दूसरा मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर आया है चैरिट का कार्ड। ये कार्ड दिखाता है कि आप एक ऐसे पोजीशन पर पहुँचने वाले हो संघर्ष करके, तकलीफ़ें आपने पाली है, हर चीज़ का मुकाबला करके, सामना करके लास्ट में जो है आपको मिलने वाला है सक्सेस, यानी कि आप उस पद पर पहुंचोगे, आपकी प्रमोशन होगी, आप उस मुकाम पर पहुंचोगे, सारे लहरों से गुजरते हुए, सारे तकलीफ़ों से गुजरते हुए फाइनली जो है आपको सक्सेस हासिल होने होने वाली है। शेर पर रूल करने का मतलब क्या होता है? शेर को कब्जा करने का मतलब क्या होता है कि आपने वो सफलता पा ली जिसका आप इंतज़ार कर रहे हो। अब ये सफलता किस चीज़ को लेकर है, आप खुद डिसाइड कर लो कि आपके लाइफ में ये सफलता किस चीज़ के लिए आपको चाहिए। मैरिज को लेकर चाहिए, रिलेशनशिप को लेकर चाहिए, या फ्यूचर को लेकर चाहिए, कैरियर को लेकर चाहिए, पर वो सारी चीज़ें आपको हासिल होने वाली है, आपको यहाँ पर मिलने वाली है। अब देखिए जस्टिस का कार्ड आया है। अब ये जो आप रो रहे हो ना बार बार बैठकर अकेले में कि मेरे साथ गलत हो गया, मेरे साथ अन्याय हो गया, मेरे साथ जो है बहुत बुरा किया गया, गाइस इस चीज़ में भी जो है आपको ऊपर वाला इंसाफ देगा। बेफिक्र हो जाओ, बेफिक्र हो जाओ, आपको इंसाफ मिलने वाला है। आपके ही सर पर ऊपर वाले का हाथ है। अभी दूसरे लोग मज़े कर रहे हैं, जो लोग आपको इनजस्टिस कर कर गए हैं वो लोग खुशियाँ मना रहे हैं, पर ऐसा वक्त आने वाला है जब आप खुशियाँ मनाओगे, आप सेलिब्रेट करोगे, आप इस जीत का जश्न मनाओगे, इस जीत का जश्न मनाओगे कि फाइनली मुझे इंसाफ मिल गया। ठीक है, तो देखिए जस्टिस भी आपकी तरफ आने वाला है। <clears throat> एस ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पर दोबारा रिपीट होकर आया है। इतना तो मैं बता दूं गाइज, आप फाइनेंसेस के फाइनेंसेस के मामले में पाइल नंबर टू आपकी तो चांदी होने वाली है। पैसे रुपए धन दौलत आपकी तरफ आने वाले है गाइज। ये बदलाव जो गरीबी से जो है आपको निकालेगा। कहने का मतलब सभी यहाँ पर गरीबी का शिकार है, मैं वो नहीं कह रही, पर पैसे रुपए को लेकर अगर आपकी ज़रूरत है जो पूरी नहीं हो रही है, उससे भी जो है आपको छुटकारा मिलने वाला है। इंडिपेंडेंट आपको बनाया जा रहा है, किसी के सामने सर झुकाने की ज़रूरत नहीं है, किसी के सामने भी नहीं। मतलब इतना ज़्यादा आपको इंडिपेंडेंट, सिंगल, आपको स्वतंत्र, मतलब सब कुछ करने की आज़ादी आपको दी जाएगी। इस तरीके से जो है आपको क्रिएटिव तरीके से बनाया गया है और ये सारी चीज़ें आपको हासिल होने वाली है। अब सबसे इंपॉर्टेंट कार्ड यहाँ पर आया है, वो है फोर ऑफ वैंड्स, जो बता रहा है कि देखिए फिर से सक्सेस है, फिर से जो चीज़, जिस चीज़ पर आपने भरोसा खोया है वही भरोसा फिर से मजबूत होने वाला है। आपको जो है रिलेशनशिप मिल रहा है, मैरिज मिल रहा है, कमिटमेंट मिल रहा है, इस चीज़ में भी जो है आपको सक्सेस हासिल होने वाली है। समझ गए, अगर आपका सपना ये है तो।
वर्ल्ड का कार्ड यहाँ पर आया है जो बता रहा है कि कार्मिक चीज़ें ख़त्म हो रही है, आपका, आपके ज़िंदगी का अधूरापन जो है वो ख़त्म हो रहा है, आपके ज़िंदगी का जो सफ़र है यहाँ पर, जो दर्द का सफ़र आपने झेला है वो सफ़र ख़त्म हो रहा है और एक नया, नया जो है आपकी ज़िंदगी एक नए सफ़र पर जाने वाली है, एक नया, अ, जो है जर्नी आप दोनों का, आपका जो है स्टार्ट होने वाला है, है ना। अब यहाँ पर आया है नाइन ऑफ कप्स का कार्ड जो बॉटम में रूल कर रहा है, यानी कि आपकी ज़िंदगी का जो अंत है ना, अंत जिसे मैं कहूँगी कि चलो अब सब कुछ है मेरे पास, वो है बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जी कि अब मैं फुलफिल्ड हूँ, अब मेरी सारी इच्छाएँ ख़त्म, अब मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, अब मुझे जितना पाना था मैंने पा लिया, मुझे इससे ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं। यानी कि आप इस तरीके की ज़िंदगी आप, आप हासिल करने वाले हो। नाइन ऑफ कप्स, इंसान जब सुकून में इस तरीके से बैठता है ना, वो कब बैठता है गाइस, कि मुझे पैसे रुपये को लेकर भी अब तंगी नहीं है, प्यार को लेकर भी अब मुश्किलें नहीं है, मेरी ज़िंदगी में जो है अब सब कुछ ऐशो आराम की चीज़ें भी है, परिवार भी मेरा खुशहाल है, मैं किसी चीज़ में भी मैं मुझ में कमी नहीं है, मेरी ज़िंदगी में सब कुछ अब भरिपूर्ण हो चुका है। यानी, यानी कि आपकी विश फुलफिल हो रही है यहाँ पर, विशेष विल बी फुलफिल्ड। आप भी इसी तरीके से चैन की ज़िंदगी, सुकून वाली ज़िंदगी आप जियोगे जो बॉटम ऑफ द डेक में निकल कर आया है। अब यहाँ पर एक गाइडेंस आपको मैं देती हूँ। नाइट ऑफ वैंड्स का कार्ड आया है गाइस। अब इस कार्ड, ये कार्ड है आपकी कमज़ोरी। कुछ चीज़ों को लेकर आप हद से ज़्यादा पॉजिटिव हो, कुछ चीज़ों को लेकर आप हद से ज़्यादा ही जिसका, जिससे ना आप अपना लगाव, जिसे कहते हैं ना हम किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा लगाव कर लेते हैं, जुड़ जाते हैं, जिसे हम भूल नहीं पाते, जिसे हम अपने दिमाग से निकल नहीं पाते, यानी कि हद से ज़्यादा ही किसी चीज़ को लेकर अट्रैक्शन आपके मन में नज़र आता है, इससे आपको थोड़ा निकलना है गाइस, जिसे आपको लेट गो, ये आपकी नेगेटिव एनर्जी है, किसी चीज़ से हद से ज़्यादा ही जुड़, जुड़ कर रह जाना, ठीक है, जुड़ कर रह जाना, किसी चीज़ को भुला नहीं पाना, किसी चीज़ के बार बार, किसी चीज़ के बारे में बार बार सोचते रहना, कुछ यादें हैं, कुछ चीज़ें हैं जो इन एंड आउट करती रहती है आपके दिमाग में, जिसे आप निकाल नहीं पा रहे हो, तो ये इस एनर्जी से आपको निक-, निकलने की ज़रूरत है गाइस। समझ गए पाइल नंबर टू। तो बहुत खूबसूरत चीज़ें होने वाली है, पर सबसे पहले देखिए ये चीज़ें तब होंगी जब आप खुद में बदलाव लेकर आओगे, जब आपने, आप अपने सेल्फ वर्थ को पहचानोगे, सेल्फ वैल्यू को पह-, पहचानोगे कि मैं क्या हूँ, मुझ में क्या है, या फिर आप दूसरों पर डिपेंड होकर रहोगे अपनी खुशियों के लिए। आपको खुद चय-, चयन करना है, आपको खुद चूज़ करना है कि मैं दूसरों पर डिपेंड हूँ अपनी खुशियों के लिए या मुझे खुद में बदलाव लेकर आना है पहले, ठीक है। तो first changes must come in our life, हमें खुद की ज़िंदगी को पहले बदलना है गाइस, तब जाकर दूसरी चीज़ें बदलती है। वक्त बदलता है, किस्मत बदलती है, लोग बदलते हैं और बुरा वक्त भी बदल जाता है। समझ गए? तो गाइस चलिए अब एंजल की तरफ से आपके लिए एक मैसेज देखते हैं क्या है।
अबंडेंस। मैंने आपसे क्या कहा था? नाइन ऑफ कप्स। मैंने आपसे क्या कहा था कि आपकी ज़िंदगी में यही आने वाला है जिसकी कल्पना अभी आप नहीं कर रहे हो। अभी तो आपको सिर्फ ये दिख, दिख रहा है ना कि मेरा दिल तोड़ दिया, मेरे साथ धोखा हो गया, मुझे, अ, जो है निकाल कर फेंक दिया अपनी ज़िंदगी से, उनके लिए मैंने कितना कुछ किया, कितना सेक्रीफाइस किया है ना, अपनी ज़िंदगी ब-, बर्बाद कर दी। आपको सिर्फ ये नज़र आ रहा है, आपको ये नज़र ही नहीं आ रहा जो ऊपर वाले ने आपके लिए यहाँ पर गिफ्ट की तरह पैक करके रखा हुआ है, जो आपको मिलने वाली है। अबंडेंस, किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। देखिए, किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। मिल गया आपको जवाब, आपकी ज़िंदगी कैसे बदलने वाली है, है ना। तो ये सारी चीज़ें मिलेगी गाइज, हंड्रेड परसेंट मिलेगी, पर पहले खुद को बदलो, क्योंकि ऊपर वाला ये आपको तब देगा जब आप इस मायूसी से निकलोगे, दर्द से निकलोगे। SAI BABA क्या कहना चाहते हैं आपको गाइज? ओके, SAI BABA कह रहे हैं कि ये, ये सारे धर्मों की तरफ इशारा करता है, है ना। हम भी, हमारे भी फैमिली मेम्बर्स में सभी धर्म के लोग हैं, है ना गाइस, सभी धर्म के लोग हैं। तो यहाँ पर ऊपर वाला यही कह रहे हैं कि हमें जो है, अ, सुप्रीम पावर सिर्फ एक होता है, बस उन्हें मानने का तरीका अलग होता है, उनके नाम अलग होते हैं। कोई अल्लाह कह देता है, कोई, अ, SAI BABA कह देता है, कोई, कोई गॉड कह देता है ना। तो सारे के सारे डिवाइन पावर सिर्फ एक ही है और सारे जो है कनेक्टेड है, ठीक है। तो हमें सभी धर्मों का, अ, रिस्पेक्ट करना है, उन्हें मानने का तरीका सिर्फ अलग होता है। तो, अ, यही एक बहुत खूबसूरत संदेश है और, अ, हम तो जानते ही इस बात को, है ना, जो हमारी जो जनरेशन है इस बात को फॉलो भी करते हैं। हम भेदभाव नहीं करते किसी भी धर्म में। There is only one supreme being, although the ways of reaching him are different, we all are interconnected. हम सब जो है एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं गाइज, ठीक है। हम सब एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। यही जो है SAI BABA ने आज आपको गाइडेंस दी है। तो इतना कहते हुए गाइज आज मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।